Hello guys, welcome back to my channel. आज हमारी ब्यूटी पार्लर कोर्स की फोर्थ क्लास है, जिसमें कि मैं आपको बताऊंगी कि मेनिक्योर और पेडिक्योर में कौन-कौन से tools यूज़ होते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि मेनिक्योर या फिर पेडिक्योर होता क्या है। तो मेनिक्योर एक ऐसा प्रोसेस है जिससे कि हम हाथों की और नाखूनों की सुंदरता को बढ़ाते हैं, और पेडिक्योर एक ऐसा प्रोसेस है जिससे कि हम पैरों की सुंदरता को बढ़ाते हैं। तो आप मेनिक्योर और पेडिक्योर में डिफरेंस समझ गए होंगे। मेनिक्योर हाथों की सुंदरता और पेडिक्योर पैरों की सुंदरता। तो पहले बात करते हैं मेनिक्योर की। तो मेनिक्योर हर लेडी को करवाना चाहिए, क्योंकि जो हाउस वाइफ्स होती हैं उन्हें दिन में दो तीन बार खाना बनाना होता है, बर्तन धोने होते हैं, जिससे कि हाथ जो है वो ड्राई हो जाते हैं, तो इसीलिए उन्हें मेनिक्योर करवाना चाहिए। और बात करते हैं वर्किंग की, जो बाहर ट्रैवल करती हैं, तो बाहर धूल मिट्टी पड़ने के कारण या फिर धूप के संपर्क में आने के कारण हाथों पे टैन जमा हो जाता है, जिसकी वजह से हमें मेनिक्योर करवाना चाहिए। और सेम बात पैरों पे भी डिपेंड करती है, इसलिए हर लेडी को पेडिक्योर भी करवाना चाहिए। और अगर करने की बात आए तो हर लेडी को पंद्रह से बीस दिन के बाद मेनिक्योर या फिर पेडिक्योर करवाना चाहिए। तो अब मैं इसमें यूज़ होने वाले tools के बारे में आप लोगों को बता देती हूँ कि कौन-कौन से tools हमारे मेनिक्योर या फिर पेडिक्योर में यूज़ होते हैं। तो ये हमारे tools हैं जिनका हम यूज़ करते हैं। सबसे पहले हमारा आता है नेल शेपर। ये दोनों तरफ से हल्का खुरदरा होता है, जिससे कि हम नेल्स को शेप देते हैं। इसे क्यूटिकल कटर कहते हैं, जिससे कि नेल्स के चारों तरफ जमे हुई क्यूटिकल्स को कट करके निकाला जाता है। ये देखिए, नेल्स के चारों तरफ इस तरह से जो एक्स्ट्रा स्किन जमा हो जाती है उसे हम क्यूटिकल बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्यूटिकल पुशर, जो नाखूनों के ऊपर जो एक्स्ट्रा जो स्किन होती है वो जमा हो जाती है, जिससे कि हमारे नेल्स की ग्रोथ जो है वो रुक जाती है। ये देखिए, जो यहाँ की स्किन होती है इसे पीछे की तरफ पुश किया जाता है, जिससे कि हमारे नेल्स की ग्रोथ जो है वो बढ़ने में हेल्प करती है। तो नेक्स्ट है हमारा नेल कटर। तो ये सबको पता होगा कि जो हमारे नेल्स होते हैं उन्हें कट करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है नेल बफर, जो नाखूनों पे पीलापन जमा हो जाता है उसे दूर करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है मैनीक्योर ब्रश, तो हाथों को रब करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसे कहते हैं प्यूमिक स्टोन, इसे भी हाथों या फिर पैरों पे रब करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये पत्थर होता है एक तरह का और चारों तरफ से हल्का खुरदरा होता है, जिससे कि हाथों की टैनिंग जो है वो निकल जाती है। और ये है फुट बफर, इसका यूज़ मैनीक्योर में नहीं किया जाता, सिर्फ पेडिक्योर में एड़ियों की तरफ रगड़ने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ये भी हल्का हल्का खुरदरा होता है दोनों तरफ से।
नेक्स्ट है एसीटोन, तो ये हाथों पे नेल पेंट अगर लगी हो तो उसे रिमूव करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसका यूज़ ज़्यादातर पार्लर में किया जाता है क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग होता है। नॉर्मली घर पे आप नेल पेंट रिमूवर या फिर कुछ लोग थिनर कहते हैं उसका यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है हाइड्रोजन पेरोक्साइड, इसका यूज़ हाथों या फिर पैरों पे जमी गंदगी या फिर टैनिंग को दूर करने के लिए हम करते हैं।
नेक्स्ट है अमोनिया, हाथों और पैरों का कचरा दूर करने के लिए इसकी जगह आप ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट है सेवलॉन, तो ये हमारा एंटीसेप्टिक का काम करता है। हाथों पे क्यूटिकल निकालते समय या फिर नेल कट करते समय बाई चांस अगर कट लग जाता है तो ये इन्फेक्शन से बचाता है।
या फिर अगर पहले से ही आपके हाथ या फिर पैर पे कट लगा है तो भी कोई इन्फेक्शन होने का डर नहीं रहता। आप इसकी जगह कोई भी एंटीसेप्टिक लिक्विड यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है शैम्पू। ये हाथों को नरम और सॉफ्ट बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो मैं यहाँ पे क्लिनिक प्लस का शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। आप नॉर्मली कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है स्क्रब। इसका यूज़ धूल मिट्टी और डेड स्किन को दूर करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट जो है ये हमारा लास्ट स्टेप है मसाज क्रीम। हाथों या फिर पैरों को मॉइस्चराइज़ करने के लिए लास्ट स्टेप हमारा ज़रूरी है, तो लास्ट में मसाज ज़रूर करें। तो ये सभी tools हैं जिसकी हेल्प से आप मेनिक्योर या फिर पेडिक्योर कर सकते हैं। और इसके अलावा आप मार्केट से पूरा मेनिक्योर या फिर पेडिक्योर किट भी ले सकते हैं, जैसे कि ये वी एल सी सी का है, देखिए इसमें चार या फिर पांच स्टेप होते हैं। तो ये स्क्रब है पहला और ये क्रीम है। इसके अलावा आपको पैक भी मिल जाता है। तो अगर आप सीधा मैनी या फिर पेडिक्योर किट लेना चाहते हैं तो वो भी आप मार्केट से ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैंने आपको इन सभी tools के बारे में जानकारी दी है और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी चीज़ हमें कितनी लिमिट में लेनी है और मेनिक्योर करना कैसे है। तो मेरा नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ आप लोगों को उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आपको ये video pasand आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और अपनी Friends के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। And thanks for watching guys.